नमस्कार, CapitalTV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर CAA को लेकर सामने आ रही है, जहां किसी भी वक्त CAA को लेकर नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। और बड़ी अपडेट यह है कि आज रात को ही ये नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और नोटिफिकेशन जारी होते ही पूरे देश भर में CAA लागू हो जाएगा। सरकार की तैयारी पू-, पूरी है, पोर्टल भी तैयार है। तो CAA से जुड़ी क्या कुछ बड़ी अपडेट सामने आ रही है बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं CapitalTV के editor in chief doctor Manish Kumar. Amit Shah पहले ही कह चुके हैं कि चुनाव से पहले CAA लागू हो जाएगा, क्या आज रात ही मान लिया जाए?
आज 12 बजे के बाद से पूरे देश में CAA लागू हो जाएगा। There is no if, there is no but. यह कानून पहले ही संसद से पास हो चुका है और जो आज जो नोटिफिकेशन आएगा वो उसके रूल्स, उसके नियम, उसको बाकायदा इस वक्त जब हम लोग रिकॉर्ड कर रहे हैं, गृह मंत्रालय में मीटिंग चल रही है और इस मीटिंग के बाद फौरन इसको नोटिफाई कर दिया जाएगा। मतलब इस कानून को अमली जामा पहनाकर बाकायदा उन तमाम लोगों को जो हिंदुस्तान की नागरिकता डिजर्व करते हैं, जो रिलीजियस प्रोसिक्यूशन के भुक्तभोगी हैं, पाकिस्तान से, Bangladesh से, Afghanistan से हिंदुस्तान में आकर के इंतजार कर रहे हैं कि कब उन्हें नागरिकता दी जाए, उनके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी आज मोदी सरकार की तरफ से दी जाएगी। हालांकि हम लोग लगातार कहते आ रहे हैं कि भाई आप इसे तो 4 साल पहले ही लगा देना था, लेकिन इस सरकार के दौरान ये पास हुआ तो ये दायित्व था मोदी सरकार का कि आप इसे बाकायदा नोटिफाई करके लागू कर दें। तो आज वो दिन जो है वो आ गया, मीटिंग्स खत्म होगी और आज आधी रात 12 बजे के बाद से, जैसे नोटबंदी हुआ था, प्रधानमंत्री ने आगे क्या कहा था कि आज 12 बजे के बाद से फला फला नोट जो है वो they will cease to exist. तो अब
बिल्कुल, तो आज का दिन तो बहुत ऐतिहासिक है, लेकिन जैसे ही ये खबर आएगी, हालांकि आपने बताया कि आज रात को ही लागू हो जाएगा, लेकिन Mamata banerjee जो शुरू से ही विरोध कर रही है, उनका आज भी ताजा बयान आया, कल भी उन्होंने बयान दिया, लगातार वो चुनाव प्रचार में जिस तरह से बयान दे रही है और बार-बार CAA का मुद्दा उठा रही है और कह रही है कि किसी भी कीमत में लागू नहीं होने देंगे, तो क्या बवाल की शुरुआत हो जाएगी?
देखिए, बवाल की शुरुआत तो हो ही जाएगी, क्योंकि जो खबरें आ रही है कि कई कई जगहों पे फिर से शाहीन बाग का ड्रामा जो है वो शुरू होगा, मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो सड़कों पे आएंगे, असम में विरोध प्रदर्शन की तैयारी की जा रही है, कांग्रेस पार्टी अभी तक चुप बैठी हुई है, वो बोल रही है कि देखिए इलेक्शन के पहले जो है आप लेकर के आ रहे हो, इलेक्शन का फायदा उठाना चाह रहे हो। क्लियर कट कोई कुछ बोल नहीं रहा, लेकिन विरोध इसका होगा।
देखना ये पड़ेगा कि जो तमाम तथाकथित सेकुलर पार्टियां हैं, ये इंडी अलायंस के लोग, वो क्या एक स्वर में इसका विरोध करते हैं, समर्थन करते हैं। लेकिन ये खेल ऐसा हो गया है जिसमें कांग्रेस पार्टी, लेफ्ट, Mamata banerjee, सारे लोग, केजरीवाल, ये सब बुरी तरीके से फंस गए हैं। इनकी नींदें उड़ गई है। ये जो 400 का जो टारगेट है वो CAA के बहाने ये 400 का टारगेट भी पूरा हो जाएगा। और रही बात Mamata banerjee की, Mamata banerjee मुसलमानों को बेवकूफ बना रही है। आप कौन होते हो कि इसे लागू नहीं करने देंगे? भाई सिटीजनशिप स्टेट गवर्नमेंट का अख्तियार है क्या? भाई किसी को सिटीजनशिप मिलना है, किसे नहीं मिलना है? ये बेवकूफ लोग शाहीन बाग में संविधान की कॉपी लेकर के घूम रहे हैं, संविधान पढ़ता भी नहीं कोई क्या? सिटीजनशिप देना, सिटीजनशिप छीनना, सिटीजनशिप के लिए कानून बनाना, ये केंद्र सरकार का एकाधिकार है, इसमें राज्यों के पास कोई पावर नहीं है। तो Mamata banerjee क्या कह रही है?
वो कह रही है कि मैं किसी भी कीमत में लागू नहीं होने दूंगी।
भाई कीमत तो बहुत बड़ी चुका देनी पड़ जाएगी। भाई आपसे कोई लेना देना नहीं है, भाई आपको <laughs> सिटीजनशिप लेना है, राज्य सरकार का उससे कोई लेना देना ही नहीं है। ये तो केंद्र सरकार अपने हिसाब से करेगी, लेकिन वो क्यों कर रही है ये भी समझ लीजिए। वहां मतुआ समुदाय, Bangladesh से जो हिंदी कम्युनिटी के जो लोग जो आए हुए हैं, they are awaiting citizenship. प्रधानमंत्री मोदी, अमित शाह कई बार बंगाल में जाकर के, और काफी बड़ी संख्या है उनकी, वहां से जो प्रताड़ित होकर के Hindu आए Bangladesh से, उनको सिटीजनशिप नहीं मिला, लेकिन गैर कानूनी तरीके से ये रोहिंग्या जो बांग्लादेशी मुसलमान जो आए हैं उनको आधार भी मिल गया, उसको इलेक्शन कार्ड भी मिल गया, उसको सारी चीजें। ये रैकेट चला रही थी वहां पे कि बंगाल की सरकार। अभी आप देखिए अमित शाह ने क्या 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 कहा। अमित शाह रिपब्लिक के कॉन्फ्रेंस में वहां पे उन्होंने साफ साफ कहा, बहुत बड़ी बात कह दी। उन्होंने ये कहा कि ये जो बंगाल के अंदर ये जो इलीगल माइग्रेंट है वो स्टेट स्पॉन्सर्ड है, वहां की सरकार इलीगल लोगों को अंदर घुसने भी देती है और उसको बाकायदा खातिरदारी भी करती है, उसके लिए पूरा नेटवर्क क्रिएट। ये क्या है जो जेल के अंदर गया है आज, जिसको सुप्रीम कोर्ट से Mamata banerjee को फटकार लगी, ये संदेश खाली का गुंडा शाहजहां शेख, ये इसका धंधा ही क्या है? इसका धंधा यही था, वहां से लोगों को अंदर ले आना, यहाँ पे सारी चीजें। तो ये सारी चीजें जो है, तो Mamata banerjee के लिए एक बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी कि जो बांग्लादेशी Hindu आए उनको तो मिल जाएगी सिटीजनशिप। ये जो इलीगल माइग्रेंट्स जो आ रहे हैं घुसपैठ इलीगल तरीके से, उनको नहीं मिल पाएगा इस कानून से। तो ये एक बड़ी दिक्कत है। लेकिन समझना ये भी पड़ेगा कि आप जब बात कर रहे हो कि भाई विरोध प्रदर्शन करेंगे, सारे लोग आ गए मैदान में, असम में भी इसका असर दिखेगा, इसलिए बदरुद्दीन की पार्टी जो है अभी से चालू हो गई है। जैसे ही होगा कल से देखिएगा।
कांग्रेस पार्टी ने कहा है कि चुनाव में फायदा उठाने के लिए मोदी सरकार की ये बड़ी चाल है।
भाई फैसला तुमने लिया है भाई, आप जब प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह, तो चुनाव से पहले ये कहते थे कि हिंदुस्तान में सच्चर कमेटी लागू कर देंगे। अभी भाई कह रहे हैं ना भाई, ये राहुल गांधी सच्चर कमेटी लागू कर देंगे।
राहुल गांधी कह रहे हैं,
भाई सच्चर कमेटी पढ़े हो, स्पेलिंग भी मालूम है क्या है उसमें, लेकिन बकवास कर रहे हो कि भाई लागू कर देंगे। लागू क्या करोगे उसमें? उसमें लागू करने के लिए कुछ है ही नहीं। लेकिन आप कर रहे हो तो ये तो किसने कर रहे हो? मुसलमानों को टोपी पहनाने के लिए। आप तो वोट, वोट बैंक के लिए कह रहे हो ना। Mamata banerjee क्या उनको अंतरात्मा की आवाज आ रही है कि CAA लागू नहीं होने देंगे? वो तो वोट के लिए कर रही है। सारे लोग वोट के लिए ही कर रहे हैं और आप ये एक्सपेक्ट करो संत महात्मा बन जाए भारतीय जनता पार्टी। ऑब्वियस सी बात है, चुनाव से पहले इतना बड़ा फैसला ले रहा है, कोई ले रही है कोई सरकार, तो इसका मतलब है कि उसका वो, आ, चुनावी फायदा उठाएगी और उठाना भी चाहिए। जब आप आर्टिकल 370 जैसे कंट्रोवर्शियल मुद्दों के ऊपर स्टैंड लेते हैं, उसको हटाते हैं, जब आप राम मंदिर के लिए खड़े हो जाते हैं,
लेकिन विरोध तो होगा क्योंकि बयानबाजी भी हो रही थी, विरोध की तैयारी भी की जाएगी।
देखिए देखिए विरोध जितना ये विरोध करेंगे, ये तो इलेक्शन का समय है ना, अभी कोई विरोध करने के लिए कोई हिम्मत नहीं पड़ेगी।
मोदी सरकार विरोध को कैसे फेस करेगी?
पहले शाहीन बाग में सब कांग्रेसी वहां पहुंचते थे, भाई आपने देखा भाई सारे लोग वहां पहुंच रहे हैं, ये नेता पहुंच रहा है, वो नेता, सब लोग थोड़े थोड़े देर के लिए भाषण के लिए। अभी देखिएगा कि सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी, कोई व्यक्ति ये शाहीन बाग जैसा तमाशा अगर होगा कोई पॉलिटिकल लीडर नहीं पहुंचेगा। क्यों? ये तो खेल ही है 20 वर्सेस 18 का। आप वहां जाओगे पोलराइज खुद कर दोगे, आप पोलराइज करोगे बीजेपी को फायदा होगा। ये टाइमिंग बिल्कुल सटीक चूज करके जो उसको लागू किया जा रहा है। लेकिन एक बात समझने की है, ये जो लोग विरोध कर रहे थे या फिर ये कांग्रेस पार्टी और ये जो जालीदार टोपी पहन करके मुस्लिम समुदाय को टोपी पहनाने का जो काम कर रहे थे, उनको अब थोड़ी दिक्कत होगी, क्योंकि ये जो पिछला जो शाहीन बाग का पूरा तमाशा चला, उसके बाद से लेकर के अभी उसमें कुछ ये फर्क आया है कि कई सारे लोग अवेयर हो गए हैं भाई CAA है क्या। भाई पहले शाहीन बाग में जाता था, देखता था कि भाई शाहीन बाग में क्या चल रहा है, वहां पे मुसलमानों को भड़काया जाता था कि भाई देखो तुमसे कागज मांगा जाएगा, तो वो स्लोगन चलाते थे भाई कागज नहीं दिखाएंगे। अरे भाई कागज तुमसे कौन मांग रहा है?
तुमसे कोई मांगे नहीं रहा और तुम जो है कागज नहीं दिखाएंगे। कोई कह रहा है कि भाई तुम्हारी नागरिकता चली जाएगी, मुसलमानों की नागरिकता चली जाएगी। और देखिए ये तो दलाल पत्रकार लोगों को देखिए, अभी तो इन लोगों को पकड़ पकड़ के पूछना चाहिए। मुस्लिम समुदाय को तुम्हारे इलाके में जाए तो पकड़ के पूछो उससे कि जब शाहीन बाग का तमाशा चल रहा था तो तुम रिपोर्ट छाप रहे थे कि डिटेंशन कैंप बन गया है, मुसलमानों को पकड़ पकड़ के डिटेंशन कैंप में रखा जाएगा, कहते थे ना। कहां है भैया डिटेंशन कैंप? कहां गया डिटेंशन कैंप? बुलडोजर चल गया क्या अचानक से खत्म हो गया? डिटेंशन कैंप पहले नहीं था, अभी भी नहीं है। हिंदुस्तान के मुसलमानों को इस कानून से कोई लेना देना नहीं है। लेकिन भाई आपने हवा उड़ा दिया भाई कि कौवा जो है आपका कान लेकर के उड़ गया और मुस्लिम समुदाय इमोशनल हो गई, कहे हमसे हमारी नागरिकता चली जाएगी, तो अपना कान नहीं देखा, कौवा के पीछे पीछे भागने लग गए। तो यही काम होगा। कुछ लोग ये कह रहे थे कि भाई तुमको पकड़ के तुम्हारा जो है नसबंदी कर दिया जाएगा, तो पॉपुलेशन कंट्रोल किया जाएगा। ये शाहीन बाग में क्या क्या घटिया घटिया लॉजिक दिया गया। क्या कानून है? कानून बहुत ही सिंपल है। ये CAA कानून किसी की नागरिकता लेने का कानून नहीं है, ये नागरिकता देने का कानून है।
चलिए, अभी बड़ी खबर भी आ गई है कि pm modi थोड़ी देर में बड़ी घोषणा करने वाले हैं। pm modi ही घोषणा करेंगे,
देखिए, मैंने कहा ब-, बिल्कुल करना चाहिए, प्रधानमंत्री मोदी की सरकार है, प्रधानमंत्री करेंगे और प्रधानमंत्री को ही इसकी पूरी क्रेडिट देनी चाहिए। और तुम लाख बकवास करते रहो कि भाई राजनीति के लिए क्या जा रहा है, भाई वोट के लिए तो करते हैं भाई, वोट के लिए भाई बिजनेसमैन बिजनेस करेगा किस चीज के लिए? नुकसान पहुंचाने के लिए कि फायदा उठाने? भाई उनका काम है ये।
लेकिन दिक्कत इससे भी होगी ना कि pm modi ऐलान करें।
देखिए, दिक्कत तो उनको करने दो, ये लोग अभी सिर पीट रहे होंगे कि क्यों हम लोगों ने शाहीन बाग किया। उसी समय अगर हम लोग विरोध नहीं किए होते, कोर्ट का दरवाजा नहीं खटखटाए होते, तो उसी वक्त लग गया होता, उसी समय नोटिफाई भी हो गया होता, तो अभी ये चुनाव का मुद्दा नहीं बनता। आपने छह सात महीने तक तमाशा किया, तो ये तो मोदी और अमित शाह हैं, चुन चुन के जो है हिसाब किताब करते हैं, सूद समेत वापस करते हैं। तो this is the right time, right decision. और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को बंगाल, असम, दिल्ली और भी पूरे देश में इससे बहुत बड़ा फायदा होने वाला है।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो आज का दिन बहुत बड़ा ऐतिहासिक दिन है। pm modi कुछ ही देर में बड़ा ऐलान करेंगे और पूरी उम्मीद है कि CAA को लेकर ही ऐलान करने जा रहे हैं। गृह मंत्रालय की तरफ से CAA को लेकर नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और नोटिफिकेशन जारी होते ही आज से पूरे देश में CAA लागू हो जाएगा। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV.